जुले खजापरी बहडी की रहने वाली हूँ, एक लड़के से मेरा फियर था प्रतीक जाट नामास का, वो बहडी मुंडिया घाडगाओं का रहने वाला है, उसने मेरे साथ धोका किया, मेरे साथ सब कुछ किया, पांस साल से रह रहा है और अब शादी करने के लिए मना कर र अब मैं बोल रहा है, तो फमज्जे पैसे देने की धंकी दे रही है, ये पैसे ले लो हमारि लडगे का पीचा शोड़ दो, इतने हम पय्तों प्लिस को देंगी तुमने दे देंगा, तूम ले लो, 40 लाग दे रही है और मुझे जान से मारने की धंकी दे रही है, उसके ठ् खुन रहे हैं और कहने हम गला काट देंगे जहां मिल गई लड़की है इस लड़की का नाम है इसने खुद मीडिया के सामने आकर के अपनी रूदात सुनाई के पास साल से एक गहर मुस्लिम लड़के के चक्कर में भसी वी थी शादी का उसने वादा किया अल्ला हिफादत फर्माए फिजिकल रिलेशन भी कायम हो गए यानि के जो मिया बीवी वी मामलाद होते हुटे हैं उस सारे इसने खायम कर लिए उसके बाद खुछ दिनों तक जब इसने शादी व referring को कहा बैराल टालता रहा भी लाके सब्सक्राइब कर दिया इसने यहां तक बदाया जाए कि इसके घर वाले इसके इसके सर्साथ शरीग हैं इन्होंने पैसे वैसे भी दिये, पहले उन्होंने भीगा कि तुम हमारे दरकी बहुँ हो, अब उन्होंने इंकार कर दिया, अपने हम मदब किसी लड़की से उसका रिश्टा तैर कर दिया दोस्तों, यहाँ खैर मुस्लिमों का मसला नी, शिकायत मुझे अपनों से है अपनों से इसलिए कि यहाँ पर 2-4 काम हम मसल्मानों की जम्मादारी थी एक मिसल्मान होने की हैसिषी से हमारी जम्मादारी थी सबसे पहले जम्मादारी हमारी यह थी कि हम अपने बच्चों को देन सिखाएं लेकिन आला wrist फर्माए आज हालात यह हो चुके हैं कि दीन सीखने का और मदर्से के अंदर दाखला लेने का ठेका सिर्फ गरीबों के हाक में रह गया है मुसल्मान मालार अपने बच्चों को अपनी नसलों को मदारिस का रुखनी करवा दे जो कुछ टूटा फूटा खुरान अपने घर पर बैठ करके पढ़ा लेते हैं काली साब को बला लिया मुलाना साब को बला लिया दो-चार साल मेरे खियल से यह भी जशोषावत से कह रहा हूँ दो-चार साल भी ज़दा हो गए मेरे खियल से कुछ 6-8 माईने साल बर अपने बच्चों को घर पे रह करके टूटा पूटा कुरान पढ़वा ले थे बस यही काफी है ना उनको जनाजी की नमाज आती ना जरूरी आते दीन आता अल्ल्ह हिफादत फर्माए इस्तिंजा करने तक की तमीज नहीं होती तो मेरे दोस्तों इस बात को बिलकुल नजर अंदास कर दीजिए फितनों का दौर है वोना ये चाहिए क्या मालदार क्या गरीब सब के सब अपने बच्चों को मदारिस करुख करवाए उनको दाखला करवाए और हलाल हराम की कम से कम हमारे बच्चों को तमीज आनी चाहिए जरूरी नहीं हर बंदा मौलवी बने लेकिन कम से कम इतना तो दीन आ जाए कि हलाल हराम की शनाखत हो जाए और फितनों की शनाखत हो जाए और उन फितनों से बचना आ जाए तके वो भी बचे और आगे अपनी नसलों को भी बचाए दूसरा काम जो करने का है अज़ा हिवाज़त फरमाए इसमें क्या मालदार और क्या गरीब सारी भसे हुए वो यह कि अपने बच्चों की बरवक्स शादी नहीं करते एक तो शादिया देर से करते और उपर से शादी को इतना मुश्किल कर दिया कि जिना आसान हो गया एक फूल के उपर एक चॉकलेट के उपर जिना हो जाता है आज अभी देगिए 14 फरवरी कोई बहुत जादा दूर नहीं वालेंटाइन डे के नाम से इसको याद किया जाता है और इस मौख़े के उपर जरा जरा सी 50 रुपे की चॉकलेट के उपर बच्चें की इज़तें तार तार कर दी जाती है क्या हिंदू क्या मुसल्मान सबकी इज़तें लुकती है ये क्यों हुआ क्योंकि हमने शादियों को मुश्किल कर दिया मालदार अपनी शान के मताबिक शादियों करता है घरीब आदमी भी करदे लेकर कमेटियों लाट्रियों डाल कर नेफ्ते डाल कर वो भी जो है अपनी लाह इफाज़त फर्माए हैसियत से उठकर शादियों करने की कोशिश करता है जिसका लाजमी नतीज़ ये होना था कि जब शादियों मुश्किल हो गई तो जिना आसान हो गया और पिर इस तरीके की लड़कियां इनके ना दुनिया रही न दीन रहा क्या रहा बदाएए लोगों ने अपने बच्चों को मदारिस में तो डालानी और इन बच्चें को स्कूल के अंदर कॉलिज के अंदर युनिवर्सिटी के अंदर डाल दिया और आज कॉलिज और युनिवर्सिटी के क्या हालात है मुझे वज़ाद करने की जरूत नहीं अल्ला हिफाज़त फरमाए ऐसे इल्म से बच्चे जाहिल अच्चे इमान तो बचा रहेगा मेरे दोस्तों इन दो तिन कामों में अपनी जिम्मेदारी समझे एक कौम होने की हैसियस समझे पानी सड़ से नहीं छच्छ से उपर जा चुका है अब भी अगर देर लगाओगे तो लगाओज़ फरमाए खुदा जाने कितने दिनों के अंदर हमारे मुल्क इस पेन के अंदर तब्दिल हो जाएगा अल्ह तबारु को ताला इन बातों को संजीत के साथ हमें सोचने की इन पर गोरो फिकर करने की फिर इन पर अमल करने की तविख अता फरमए आल्थ आल्थ आल्या हमारी हमारे नस्लों की जानमाल की इमान की इस अदाबरू की इस फासत फरमए और जल्द से जल्द अपने बच्चों का निगा करने की अगाँ करने की